दोस्तों नमस्कार, मैं विकास कुमार, आपका दोस्त और बिजनेस कोच। दोस्तों, Free Vyapar School में मैं हमेशा आपको नए नए बिजनेस आइडिया के बारे में बताता रहता हूं। तो दोस्तों, इसी क्रम में मैं आज आपको बताने वाला हूं कि security agency का बिजनेस आप कैसे कर सकते हैं, इसके लिए कौन-कौन से लाइसेंस की ज़रूरत होती है और वो सारे लाइसेंस आप कहां से बनवा सकते हैं और कैसे आप security agency का बिजनेस कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम समझते हैं कि security agency होता क्या है और इसमें किस तरह से वर्क होता है। दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि जितने भी प्राइवेट कंपनीज़ हैं, इवन अब गवर्नमेंट सेक्टर्स भी जो है अपने यहाँ प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड्स हायर करती हैं और उस कंपनी में या उस इंस्टीट्यूट में या उस तरह के प्राइवेट सेक्टर्स में प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड ही वर्क करते हैं। तो प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड जो वर्क करते हैं दोस्तों, चाहे आपने बैंक देखा हो, हॉस्पिटल देखा हो, स्कूल देखा हो, बड़ी-बड़ी कंपनीज देखी हों या मॉल देखे हों, हर जगह प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड वर्क करते हैं। दोस्तों, इसका आप बिजनेस करना चाहते हैं तो मैं आपको बताऊंगा किस तरह से कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करूं इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिएगा, जिससे मेरी आने वाली वीडियोस को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके और आपको नए नए बिजनेस आइडिया के बारे में पता चल सके। चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं कि किस तरह से आप सिक्योरिटी गार्ड्स का बिजनेस, security agency का बिजनेस कर सकते हैं। इसमें दोस्तों सबसे पहले आपको एक नेम डिसाइड करना होगा कि किस नेम से आपको security agency अपनी ओपन करनी है। उसके बाद दोस्तों, जो आपने नो नेम डिसाइड किया उस नेम का आपको लोगो बनवाना पड़ेगा। लोगो दैट इज एक मार्क होता है, एक जो मार्क होता है जिससे लोग पहचानते हैं कि हाँ ये इस कंपनी का या ये कंपनी है। इसमें क्या करना है दोस्तों कि सबसे पहले बिजनेस स्टार्ट करने के लिए आपको नेम, लोकेशन के बाद नेम और लोगो के बाद एक लोकेशन डिसाइड करना पड़ेगा कि आपको बिजनेस कहाँ पे करना है। उस लोकेशन पे दोस्तों एक आपको ऑफिस लेनी पड़ेगी और उसका रेंट एग्रीमेंट बनवाना पड़ेगा, या अपना खुद का है तो वहाँ के इलेक्ट्रिसिटी बिल या फिर टेलीफोन बिल, कुछ इस टाइप का गवर्नमेंट का बिल चाहिए। ठीक है दोस्तों, आपको दोस्तों एक लाइसेंस बनवाना पड़ेगा जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसे psara license बोलते हैं। पसारा का फुल फॉर्म होता है private security agency regulation act 2005। ये क्या है दोस्तों, ये एक security agency के लिए सबसे इंपॉर्टेंट लाइसेंस है। बिना इसके आप security agency का बिजनेस नहीं कर सकते हैं। दूसरा लाइसेंस चाहिए दोस्तों आपको जीएसटी।
जीएसटी मैंडेटरी है क्योंकि आप जो है सर्विस का काम कर रहे हैं और आपके जो भी काम होंगे वो किसी कंपनी के थ्रू होंगे। कंपनी आपको ऑनलाइन पेमेंट करेगी या फिर बाई चेक पेमेंट करेगी, तो उसको सर्विस टैक्स आप चाहिए, तो सर्विस टैक्स के लिए आपको एक जीएसटी बनवाना पड़ेगा। नेक्स्ट है दोस्तों, आपको शॉप एस्टेब्लिशमेंट एक्ट का आपको शॉप एक्ट लाइसेंस चाहिए। एक इसमें सबसे मैंडेटरी लाइसेंस है दोस्तों EPFO रजिस्ट्रेशन। आपके यहाँ जितने भी एम्प्लॉयज़ वर्क करेंगे, जितने भी SecurityGuards वर्क करेंगे, उनका पीएफ भी कटेगा और उस पीएफ के लिए आपको ईपीएफओ में रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। एक और होता है दोस्तों ESIC license, ESIC license, ये भी आपको बनवाना पड़ेगा। और दोस्तों अपनी कंपनी के लिए जो भी आप SecurityGuards रखेंगे उसके लिए एक यूनिफॉर्म आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि ये हमारा यूनिफॉर्म होगा, क्योंकि बिना उसके आप बिजनेस को स्टार्ट नहीं कर सकते हैं। बिना यूनिफॉर्म के सिक्योरिटी गार्ड का बिजनेस में यूनिफॉर्म मैंडेटरी है। नेक्स्ट है दोस्तों, आपको ट्रेनिंग कहाँ से लेना है या फिर किस ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट से आपका टाई अप है, ये आपको दिखाना पड़ेगा। और बिना ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के टाई अप के आप बिजनेस को नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि जितने भी आपके SecurityGuards होंगे उनको ट्रेनिंग प्रोवाइड करानी पड़ेगी। ट्रेनिंग में क्या है दोस्तों, ट्रेनिंग भी कई टाइप की होती है। ट्रेनिंग में आपको बताया जाएगा कि इन गेट पे चेकिंग करना है तो क्या-क्या आपको पता होना चाहिए, आउट गेट पे हैं तो आपको क्या-क्या होना चाहिए, क्या-क्या चीज़ें ज़रूरी होती हैं, किसी कंपनी में आप काम कर रहे हैं तो वहाँ पे क्या काम होता है, किसी मॉल में काम कर रहे हैं तो वहाँ पे क्या काम होता है, फायर फाइटिंग के बारे में बताया जाएगा आपको। इसी तरह से दोस्तों अगर आप किसी बैंक में हैं तो उसके बारे में बताया जाएगा। तो आपको एक ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट से टाई अप करना पड़ेगा जो आपको आपके स्टाफ्स का ट्रेनिंग देंगे। ठीक है दोस्तों, एक सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ देखा गया है दोस्तों कि अगर इसमें इस बिज़नेस में कोई आता है तो वो मिलिट्री पर्सन ही आते हैं। तो आप भी कोशिश कीजिएगा कि ऐसे लोगों के साथ वर्क कीजिए जो मिलिट्री पर्सन हो, जिससे कि आप जहाँ पे भी अपनी कोटेशन को सबमिट करें जिससे आपको काम मिल पाए। तो मिलिट्री पर्सन्स को ज़्यादा वो प्रेफर करते हैं। कोई भी सिक्योरिटी एजेंसीज में अगर आप देखेंगे तो उसमें मोस्टली जो है आर्मी रिटायर्ड पर्सन ही होते हैं। दोस्तों एक सबसे इम्पोर्टेंट इसमें लाइसेंस है psara license. Psara license आपको कैसे बनवाना है वो मैं सारी चीज़ें आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। और दोस्तों मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना नंबर भी दे दूंगा, आप मुझसे भी कांटेक्ट करके ये सारे लाइसेंस बना सकते हैं। psara license हो गया, आपका जीएसटी हो गया, शॉप एक्ट हो गया, EPFO रजिस्ट्रेशन हो गया, ESIC license हो गया। आपको जो भी डॉक्यूमेंट्स चाहिए मैं सारी चीज़ें आपको बना दूंगा, बनवा दूंगा, क्योंकि मैं एक बिज़नेस कोच हूँ और बिज़नेस कंसल्टेंट भी हूँ। मेरे साथ ढेर सारे सी एस वर्क करते हैं और उन सी एस के थ्रू जो है हम सारा अपना काम करवाते हैं। तो दोस्तों आप इसमें अगर आपको कोई दिक्कत आ रही हो तो आप मुझसे फ़ोन पे कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर आपको कोई लाइसेंस की ज़रूरत है और मुझसे हेल्प चाहिए तो मैं आपको हेल्प ज़रूर दूंगा और जो भी आपको लाइसेंस होगा मैं आपका बनवा भी दूंगा। तो दोस्तों इसमें psara license सबसे मैंडेटरी है। psara license के लिए आपको जाना है psara dot G O V dot in पे। वहाँ पे एक लॉगिन सेक्टर है। लॉगिन में आपके तीन चीज़ आएगा, स्टेट लॉगिन, एजेंट लॉगिन और एडमिन लॉगिन। तो सबसे पहले दोस्तों आपको आ, जाना है एजेंसी लॉगिन पे। एजेंसी लॉगिन पे जाएंगे तो वहाँ पे आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा, उसमें होगा आपका जो है रजिस्ट्रेशन का। तो आप पहले रजिस्ट्रेशन करेंगे। रजिस्ट्रेशन में अपना name, mobile number, email ID, ये सारी चीज़ें आप डालेंगे। फ़ोन नंबर जब आप सबमिट करेंगे तो आपके फ़ोन नंबर पे एक ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी के थ्रू आप जो है लॉगिन करेंगे और लॉगिन करने के बाद आपको जो है पासवर्ड चेंज करना पड़ेगा। पासवर्ड चेंज करने के बाद आपको लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद सारी डिटेल्स आपको फिलअप करनी पड़ेंगी वन बाई वन। और इसमें दोस्तों state state to state, district to district fee भी अलग अलग होती है, वो भी आपको पे करनी होगी। वो कितनी है वो सारी चीज़ें मैं आपको ऑन फ़ोन या फिर आप मुझे कमेंट करेंगे तो मैं आपको बता दूंगा कि कितनी फ़ीस है। और उस वेबसाइट की लिंक भी मैं दे दे रहा हूँ दोस्तों, जहाँ से आप लॉगिन करके आप रजिस्टर कर सकते हैं और psara license बना सकते हैं, क्योंकि psara license ही सबसे इम्पोर्टेंट लाइसेंस है। इसके साथ दोस्तों अगर आपको आईएसओ सर्टिफिकेशन, ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन की भी जो आवश्यकता पड़ती है तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं आपका ISO certification, trademark registration, GST registration, EPFO registration, ECIC registration, सारी चीज़ें, शॉप एक्ट रजिस्ट्रेशन सब चीज़ करवा दूंगा, क्योंकि हमारे साथ ढेर सारे सीए वर्क करते हैं। आपका कोई भी काम नहीं रुकेगा। आप मेरे साथ बने रहिए, वीडियो को देखते रहिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा दोस्तों, जिससे कि अगर किसी को भी security agency business करना है तो वो ईज़िली बिज़नेस को कर पाए। और जिस तरह की भी, भी हमसे कंसल्टेंसी होगी मैं आपको ज़रूर प्रोवाइड करूँगा। वीडियो को देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।